गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा टॉपिक है लिमिट ऑफ अ फंक्शन। आपने पहले भी इलेवन ट्वेल्थ क्लास में लिमिट पढ़ी हुई है, ठीक है, लेकिन अब हम उसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे एप्सिलॉन डेल्टा की टर्म्स में, ठीक है। पहले मैं आपको बताती हूँ कि लिमिट होती क्या है। आपने पढ़ा होगा ये डेफिनेशन कि जब एक्स ए को अप्रोच करता है तो एफ ऑफ एक्स किसको टेंड करता है, किसी लिमिट एल को, ठीक है। तो एल यहाँ पर क्या है, लिमिट है, यानी कि जब जब हम एक्स को ए के पास लेकर जाएंगे एफ ऑफ एक्स किसके पास जाएगा, एल के पास जाएगा। अगर हम एग्जाम्पल से समझें तो हमने फ़ंक्शन कंसीडर किया है f of x equal to x square minus four upon x minus two. अब ये हर जगह डिफाइंड है, किस पॉइंट को छोड़कर, except at x equal to two. Two पर क्योंकि डिनोमिनेटर ज़ीरो हो जाएगा, ये फंक्शन डिफाइन नहीं होगा, तो इस पॉइंट को छोड़कर फंक्शन हर जगह डिफाइंड है, ठीक है। Taking x not equal to two, जब हम एक्स को नॉट इक्वल टू टू लेंगे तो हम न्यूमरेटर को फैक्टराइज कर देते हैं, ये हमारे पास बन जाएगा x minus two into x plus two. तो यहाँ से एक्स माइनस टू कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास फंक्शन क्या बचा, एक्स प्लस टू। अब हम एक्स को टू के पास लेकर जाएंगे, यानी कि if we take values of x nearer to two, तो हम देखेंगे कि एफ ऑफ एक्स की जो वैल्यूज़ आएंगी वो किसके पास आएंगी, फोर के पास आएंगी। तो आप ने दो लिमिट निकालते थे, एक लेफ्ट हैंड लिमिट और एक राइट हैंड लिमिट, ठीक है। और आप कहते थे कि लिमिट एग्जिस्ट तब करेगी जब लेफ्ट हैंड लिमिट किसके इक्वल आ जाए, राइट हैंड लिमिट के इक्वल आ जाए। तो यही काम यहाँ पर करना है। हम क्या करेंगे, हम एक बार एक्स को अप्रोच करेंगे टू की तरफ, लेकिन किस साइड से, लेफ्ट हैंड साइड से, और ऐसे ही एक बार एक्स को अप्रोच करेंगे किस साइड से, राइट हैंड साइड से, और फिर हम फंक्शन को चेक करेंगे कि वो किसको टेंड कर रहा है। तो उसके लिए देखिए, जब मैं एक्स को अप्रोच कर रही हूँ टू की तरफ लेकिन लेफ्ट हैंड साइड से, तो इसका मतलब जब आप लेफ्ट हैंड साइड से टू की तरफ जाओगे तो वैल्यूज़ आएंगी किस तरीके से, one point nine, one point nine one, up to so one point nine nine, और फिर टू आएगा, ठीक है ना। और जब राइट हैंड साइड से अप्रोच करूँगी तो टू पॉइंट वन, फिर घटाते जाओगे two point zero nine, two की तरफ आते जाओ two point zero one, two point zero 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 one, इस तरीके से वैल्यूज़ जाती जाएंगी। तो हमने क्या किया, हमने एक बार लेफ़्ट हैंड साइड से टू की तरफ जाना शुरू किया तो फंक्शन की वैल्यूज़ हमने देखी कि क्या आई, थ्री पॉइंट नाइन, फिर बढ़ती चली गई और किसकी तरफ जा रही है, three point nine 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 nine, यानी कि फोर को अप्रोच कर रही हैं, ठीक है। जब हमने क्या किया, in this case values of x are close to two and lie on the left hand side of two, while the values of f of x are close to 4 and lie on the left hand side of 4. 4 की तरफ अप्रोच कर रहा है एफ ऑफ एक्स भी लेफ्ट हैंड साइड से। ऐसे ही जब हमने एक्स की वैल्यूज़ राइट हैंड साइड से उठानी शुरू की और टू की तरफ ले जाते चले गए तो एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या आई, फोर पॉइंट वन, फिर घटती चली गई और किसको अप्रोच कर रही है, ये फोर को ही अप्रोच कर रही है, किस साइड से, राइट हैंड साइड से। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम एक्स को टू की तरफ लेके जा रहे हैं तो एफ ऑफ एक्स किसकी तरफ जा रहा है, फोर की तरफ जा रहा है। तो ये होता है लिमिट का कंसेप्ट, ठीक है। ये डेफिनेशन आपने पहले पढ़ी हुई है स्कूल टाइम पे। अब हम डेफिनेशन पढ़ेंगे कौन सी, epsilon delta definition, epsilon delta की टर्म्स में। तो देखिए ये है definition limit of a function की, क्या होती है, let f be a function defined in a deleted neighbourhood of a. Deleted neighbourhood क्यों बोला, देखिए जैसे अभी जो एग्जाम्पल किया उसमें आपने टू को हटा दिया ना, टू को क्या किया, हटा दिया, और टू के आसपास, टू की नेबरहुड में हमने पॉइंट्स रख के देखे, तो इसका मतलब फंक्शन कहाँ डिफाइंड है, टू की डिलीटेड नेबरहुड में। यही बोला इसने, let f be a function defined in a deleted neighbourhood of a, उस पॉइंट को हटा के उसके आसपास फंक्शन डिफाइंड है। Then a real number L is said to be limit of f as x tends to a. जैसे जैसे एक्स को हम ए की तरफ लेकर गए तो एक रियल नंबर एल लिमिट कब बनेगा एफ की, एफ जिसको अप्रोच कर रहा था, जैसे फोर को कर रहा था तो फोर लिमिट कब बनी थी एफ की, उसके लिए देखो इसने क्या कहा, if for any epsilon greater than zero however small it may be. एक एप्साइलन के लिए एक नंबर लोगे आप एप्साइलन जो कि पॉजिटिव होगा और वेरी वेरी स्मॉल होगा, जीरो पॉइंट समथिंग वैल्यू होगी, तो इस किसी एप्साइलन के लिए एक डेल्टा एग्जिस्ट करेगा जो कि पॉजिटिव होगा, such that f of x minus L का mod less than epsilon whenever mod x minus a, mod है तो पॉजिटिव तो हमेशा रहेगा और लेस देन क्या आएगा, डेल, ठीक है। जब देखो जब मैं x को टू की तरफ लेके जा रही थी तो ह-, उनका डिफरेंस बहुत ही स्मॉल था, मैंने बिल्कुल पास की वैल्यूज़ उठाई थी, चाहे लेफ्ट लेफ्ट हैंड साइड से उठाई हो चाहे राइट हैंड साइड से उठाई हो, तो इसका मतलब उनके बीच का डिफरेंस बहुत ही क्या था, स्मॉल ले रही थी मैं। जब उनके बीच का डिफरेंस मैं बहुत स्मॉल ले रही थी तो एफ ऑफ एक्स किसको अप्रोच कर रहा था, फोर को, तो एफ ऑफ एक्स और फोर के बीच का डिफरेंस भी बहुत ही स्मॉल आ रहा था, ठीक है, यानी कि वो भी लेस देन क्या आ रहा था, एप्साइलन। अगर हम यहाँ से देखें तो x को जब मैं टू के बिल्कुल पास रख रही हूँ, यानी कि x का और टू का अगर मैं डिफरेंस देखूंगी उनके मोड का, इधर से भी और इधर से भी, तो वो मैं बहुत स्मॉल ले रही हूँ, और तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग क्या हो रहा है, एफ ऑफ एक्स का और फोर का डिफरेंस, यानी कि एल का लिमिट का डिफरेंस भी क्या आ रहा है, बहुत ही स्मॉल आ रहा है। तो यही कहा उसने, for any epsilon greater than zero एक डेल्टा एग्जिस्ट करेगा such that f of x minus L क्या आएगा, less than epsilon whenever mod x minus a क्या रहेगा, लेस देन डेल्टा। अगर मोड को खोलेंगे तो ये f of x minus L किस किस के बीच में लाई करेगा, माइनस एप्साइलन और प्लस एप्साइलन के बीच में। तो इसका मतलब एफ ऑफ एक्स किसके बीच में लाई करेगा, एल माइनस एप्साइलन और एल प्लस एप्साइलन के बीच में। ऐसे ही एक्स लाई करेगा ए माइनस डेल्टा और ए प्लस डेल्टा के बीच में। तो अगर ये डेफिनेशन सेटिस्फाई हो जाती है तो हम क्या कहेंगे कि एफ ऑफ एक्स की लिमिट क्या आएगी, L at x equal to a, यानी कि एफ ऑफ एक्स एल को टेंड करेगा as x tends to a, ठीक है। अब क्वेश्चंस करते हैं इसके।
फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए उसने क्या कहा, using epsilon delta definition of limit prove करनी है आपको ये। वैसे तो ये क्वेश्चंस आप ट्वेल्थ क्लास में कर चुके हो डायरेक्ट, जैसे अभी ये क्वेश्चन है मैंने आपको बताया ना, ऊपर फैक्टराइज कर दो, एक्स माइनस टू से एक्स माइनस टू हट जाएगा, सिर्फ क्या बचेगा एक्स प्लस टू, और जब टू पर लिमिट निकालोगे तो टू प्लस टू क्या आ जाएगा फोर। तो इस टाइप के क्वेश्चंस वैसे तो आप कर चुके हो। तो अगर एग्जाम में अगर यूजिंग एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन आए तो, तो अब जैसे मैं करा रही हूँ वैसे ही करना है इसी डेफिनेशन से। अदरवाइज अगर ना आए, डायरेक्ट आ जाए शो that या इवेल्युएट द लिमिट, जैसे ये सारे क्वेश्चंस हैं, तो ये सारे क्वेश्चंस आपको वैसे ही करने हैं जैसे आप ट्वेल्थ क्लास में करके आए हो। तो इस एक्सरसाइज का सिर्फ फर्स्ट क्वेश्चन है by using epsilon delta definition, वो मैं आपको करा रही हूँ, बाकी एक्सरसाइज आप खुद ट्राई करेंगे, ठीक है। अब फर्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्योंकि फर्स्ट क्वेश्चन में उसने कह दिया कि आपको ये लिमिट दिखानी है, ये आएगी, लेकिन किसकी हेल्प से, बाय डेफिनेशन, ठीक है, यूजिंग एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन। तो फर्स्ट पार्ट देखिए, फर्स्ट पार्ट तो खैर अभी वैसे तो मैंने आपको बता ही दिया, लेकिन अब मैं किससे बता रही हूँ, एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन से। तो देखिए इसमें क्या आएगा, एफ ऑफ एक्स हम लेकर चले x square minus four upon x minus two. अब उसने कह दिया कि आपको शो करना है at x equal to two पर इसकी लिमिट क्या आएगी, फोर आएगी। तो बाय डेफिनेशन मैंने आपको क्या कहा था, हम क्या लेकर चलेंगे, एप्सिलॉन पॉजिटिव एक गिवन नंबर लेकर चलेंगे, ठीक है। फिर क्या कहा था, mod f of x minus L less than epsilon, यही कहा था ना बाय डेफिनेशन। अब mod f of x minus L की वैल्यू यहाँ क्या दे रखी है, फोर, इनका डिफरेंस लेकर चले, ठीक है। इनका डिफरेंस मैंने क्या किया, इसमें एफ ऑफ एक्स की वैल्यू पुट कर दी, x square minus four upon x minus two minus four. फिर से इसको सिंप्लीफाई किया, x minus two x plus two, x minus two cut जाएगा, तो ये क्या बचा, x plus two minus four, यानी कि क्या बचा, मोड एक्स माइनस टू। अब बाय डेफिनेशन आप क्या कहते थे कि mod f of x minus L less than epsilon whenever mod x minus a less than delta, ठीक है। यहाँ पर इस क्वेश्चन में एल तो क्या है फोर और ए क्या है टू, तो देखो mod f of x minus four में लेकर चली, ठीक है। अब वो किसके इक्वल आ गया, मोड एक्स माइनस टू के। अब mod f of x minus four by definition क्या लेना है, लेस देन एप्सिलॉन। अब ये लेस देन एप्सिलॉन कब होगा, ये इक्वल किसके आया, मोड एक्स माइनस टू के, यानी कि जब ये लेस देन एप्सिलॉन होगा, ठीक है। अब बाय डेफिनेशन तो ये क्या होता था, लेस देन डेल्टा, तो यहाँ पर डेल्टा को मैं किसके इक्वल मान लेती हूँ, एप्सिलॉन के इक्वल ही मान लेती हूँ, ठीक है। तो ये डेफिनेशन को सेटिस्फाई कर गया। क्या थी definition, for given epsilon greater than zero के लिए हम एक epsilon greater than zero number लेकर चले, तो एक डेल्टा एग्जिस्ट कर गया जो एप्सिलॉन के ही इक्वल आ गया, सच that जिसके लिए ये डेफिनेशन क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है, यानी कि mod f of x minus four less than epsilon आ रहा है whenever mod x minus two क्या है, लेस देन डेल्टा। तो इसीलिए इसमें, इस केस में एफ ऑफ एक्स की लिमिट क्या आएगी, फोर, जब हम एक्स को टू की तरफ अप्रोच कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं।
आपको ये जो है किसकी टर्म में लेकर आना है, मोड एक्स माइनस ए की टर्म में लेकर आना है ये चीज़ सॉल्व करके। देखो जैसे नेक्स्ट पार्ट है f of x equal to क्या है, साइन एक्स। अब ये देखो उसने कहा क्या है कि एल तो क्या आना चाहिए, साइन ए, और एक्स को ए ही लिया है। तो इसका मतलब आप क्या कंसीडर करते थे, for given epsilon greater than zero के लिए आप क्या कंसीडर करते थे, mod f of x minus sine A, ठीक है, क्योंकि एल आता था, एल क्या है यहाँ पर sine A, f of x की वैल्यू रख दी sine x minus sine A, sine C minus sine D का फॉर्मूला खोल दीजिए, two cos C plus D by two sine C minus D by two, ठीक है। प्रोडक्ट पे मोड सेपरेट हो जाएगा, दोनों पे मोड अलग अलग लगा दिया। अब यहाँ पर आपको चाहिए इस साइड क्या, मोड क्या चाहिए आपको इधर, मोड एक्स माइनस ए चाहिए है, यही चाहिए ना, मोड एक्स माइनस ए। अब वो लाने के लिए ये कोस वाली टर्म हटाई पहले हमने, क्योंकि मोड कोस थीटा क्या होता है, less than equal to one, तो ये हट गया पूरा, less than equal to two sine x minus A by two बचा। अब यहाँ पे भी सिर्फ हमें साइन हटाना है, सिर्फ एक्स माइनस ए वाली टर्म चाहिए, तो आपने रिजल्ट पढ़ा होगा मोड साइन थीटा क्या होता है, less than equal to mod theta, तो ये लेस देन इक्वल टू आ जाएगा two mod x minus A by two, two से टू कैंसिल हो गया तो सिर्फ क्या बचा, मोड एक्स माइनस ए। यहाँ पर अब की बार mod f of x minus sine A less than equal to आ गया मोड एक्स माइनस ए से। आगे आपको ये क्वेश्चन ऐसे ही करना है, आप क्या कहोगे, ये लेस देन एप्सिलॉन कब होगा, if mod x minus A less than epsilon होगा। फिर एप्सिलॉन को किसके इक्वल मान लोगे, डेल्टा के इक्वल, ठीक है, जैसे ऊपर वाले क्वेश्चन में किया था। तो for given epsilon greater than zero के लिए एक डेल्टा एग्जिस्ट कर गया जो एप्सिलॉन के इक्वल आया है, such that mod f of x minus sine A less than epsilon whenever mod x minus A less than delta, ठीक है। एक पार्ट और करते हैं, फोर्थ पार्ट देखो, mod f of x minus zero, ये कंसीडर किया हमने, क्यों किया, क्योंकि फोर्थ पार्ट में आपको प्रूव क्या करना है, function x square sine one by x की एल क्या है, जीरो है, और एक्स ए भी क्या है, जीरो है, तो एल की वैल्यू रखते थे यहाँ जीरो रख दिया, यहाँ फंक्शन की वैल्यू पुट कर दी, जीरो हट गया, x square sine one by x बचा, मोड प्रोडक्ट पे खुल जाएगा, इक्वल टू में आ गया। अब यहाँ पर mod sine x, mod sine theta क्या होता है, less than equal to one, तो सिर्फ ये क्या बचा, less than equal to mod x square. अब देखिए यहाँ तो मोड एक्स चाहिए था ना, हमें क्या चाहिए था यहाँ, mod x minus zero, x minus A होता था, लेकिन आया है एक्स स्क्वायर, तो उसके लिए देखो अब क्या किया, ये लेस देन एप्सिलॉन कब होगा, इफ ये लेस देन एप्सिलॉन होगा, लेकिन स्क्वायर नहीं चाहिए था तो स्क्वायर यहाँ से हटा दिया, तो मोड एक्स क्या आ गया, रूट एप्सिलॉन। अब बन गया mod x minus zero less than root epsilon आया है। होता क्या है यहाँ पर, डेल्टा, तो डेल्टा की वैल्यू यहाँ पर आप क्या आ जाएगी, रूट एप्सिलॉन। तो for given epsilon greater than zero के लिए डेल्टा एग्जिस्ट किया, किया जिसकी वैल्यू क्या है, root epsilon, such that mod f of x minus zero less than epsilon whenever mod x less, whenever mod x minus zero less than delta, ठीक है। तो डेल्टा एप्सिलॉन पर डिपेंड ज़रूर करेगा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर केस में डेल्टा की वैल्यू एप्सिलॉन ही आए, कुछ भी आ सकती है, epsilon by two, root epsilon, root epsilon by three, कोई भी वैल्यू आ सकती है।
एक फिफ्थ पार्ट और कर लेते हैं। फिफ्थ पार्ट में आप फंक्शन ये दे रखा है, ए टू दे रखा है, एल थ्री थ्री दे रखा है, तो mod f of x minus three हम लेकर चलेंगे, वैल्यू पुट कर दी, ऊपर इसके फैक्टर बना दो, a cube minus b cube, यानी कि x cube minus two cube कैसे खुलेगा, x minus two into x square plus two square plus two x, ठीक है। क्या होता था, x square plus a square plus a b, और नीचे a square minus b square खोल दिया, एक्स माइनस टू से एक्स माइनस टू कैंसिल हो गया, इसको इसका एलसीएम लिया, इसको सिंप्लीफाई किया, ऊपर वाले न्यूमरेटर के फैक्टर्स बना दिए हमने, फैक्टर्स बनाने के बाद प्रोडक्ट पे सारे खुल गए। अब यहाँ पे सिर्फ क्या चाहिए है, ए क्या था यहाँ टू, तो हमें यहाँ चाहिए मोड एक्स माइनस टू, इसका मतलब ये टर्म नहीं चाहिए है। और ऊपर देखो, ऊपर वाली टर्म नीचे वाली टर्म से क्या है, छोटी है, x plus one x plus one x plus two से स्ट्रिक्टली लेस आएगा, इसको डिवाइड में ले जाओ तो इसका मतलब x plus one by x plus two क्या आएगा, लेस देन वन, तो उसका मोड भी लेस देन वन आएगा, तो इसकी जगह पे हमने वैल्यू रख दी तो ये आ गया less than mod x minus two. अब यहाँ पे भी फिर क्या करोगे, ये लेस देन एप्सिलॉन कब होगा, जब ये लेस देन एप्सिलॉन होगा तो इस केस में भी डेल्टा और एप्सिलॉन क्या आ जाएंगे, इक्वल आ जाएंगे, ठीक है। बाकी पार्ट आप खुद से ट्राई कर लेना, इसके बिल्कुल ईजी हैं। और आगे के क्वेश्चन सारे ही ट्वेल्थ लेवल के हैं, तो ये आप सारे खुद करेंगे। अभी आपने पढ़ा लिमिट, नेक्स्ट है कॉन्टीन्यूअस, कि फंक्शन कॉन्टीन्यूअस कब होगा किसी पॉइंट पे, तो दोनों में ज़रा सा ही डिफरेंस है। आपने जो पहले डेफिनेशन पढ़ी होगी उसमें आप कहते थे लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट तो इक्वल आ जाए, और वो किसके इक्वल आ जाए, फंक्शन ऑफ ए के, फंक्शन की वैल्यू एट ए उसके इक्वल आ जाए, इतना सा ही डिफरेंस है ना। बस क्या चेंज हुआ, एल की जगह पर क्या आ गया, एफ ऑफ ए आ गया, तो पूरी की पूरी डेफिनेशन सेम रहेगी, बस जहाँ एल था उसकी जगह बस आप क्या रख दोगे डेफिनेशन में, एफ ऑफ ए। तो देखिए जो एप्सिलॉन डेल्टा वाली डेफिनेशन थी बिल्कुल सेम चलेगी। Let f be a function defined in the neighbourhood of a, then the function f is said to be continuous at a if for given epsilon greater than zero, however small it may be, there exist delta greater than zero depending on epsilon such that mod f of x minus L की जगह पर क्या आ गया, f of a less than epsilon whenever mod x minus a less than delta, ठीक है। तो लिमिट एग्जिस्ट कब करती है, जब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों इक्वल आ जाएं, और कॉन्टिन्यूअस कब बोल देंगे, जब वो लिमिट किसके इक्वल आ जाए, एफ ऑफ ए के इक्वल आ जाए। तो जहां लिमिट आती थी एल, उसकी जगह पर हमने क्या रख दिया, एफ ऑफ ए। बाकी डेफिनेशन क्या रहेगी, बिल्कुल सेम रहेगी। डिसकॉन्टिन्यूअस फंक्शन आप किसको बोलते हो, डिसकॉन्टिन्यूअस फंक्शन भी पढ़ चुके हो, जहाँ जिस पॉइंट पर फंक्शन कॉन्टिन्यूअस नहीं होता तो इसका मतलब वो क्या होगा, डिसकॉन्टिन्यूअस फंक्शन होगा। डिसकॉन्टिन्यूटी आप की टाइप्स भी होती है। डिसकॉन्टिन्यूटी की टाइप्स में आपके पास कितनी टाइप आती हैं, पांच टाइप आती हैं। देखिए फर्स्ट क्या है, रिमूवेबल डिसकॉन्टिन्यूटी। अगर आपके पास लिमिट तो एग्जिस्ट कर गई, ठीक है, लेकिन वो फंक्शन ऑफ फंक्शन की वैल्यू एट ए पॉइंट उसके इक्वल नहीं आई, एफ ऑफ ए के इक्वल नहीं आई, तो उस केस में उसको हम बोलते हैं रिमूवेबल डिसकॉन्टिन्यूटी। रिमूवेबल क्यों बोलते हैं, कि उसके, क्योंकि उसको हम रिमूव कर सकते हैं। अगर मैं एफ ऑफ ए की वैल्यू चेंज कर दूँ उस एफ ऑफ ए की वैल्यू एल के इक्वल रख दूँ तो उस केस में डिसकॉन्टिन्यूटी हट जाएगी, तो इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, रिमूवेबल डिसकॉन्टिन्यूटी। नेक्स्ट है डिसकॉन्टिन्यूटी ऑफ फर्स्ट काइंड। अगर फंक्शन की डिसकॉन्टिन्यूटी फर्स्ट काइंड पर कब बोलेंगे, at x equal to a if both limit exist but are not equal. दोनों लिमिट तो एग्जिस्ट करी है लेकिन आपस में इक्वल नहीं आ रही, तो उसको हम बोलेंगे discontinuity of first kind. Next है discontinuity of second kind. Second kind में क्या होगा, अगर आपके पास एक भी लिमिट एग्जिस्ट ना करे, या तो लेफ्ट हैंड लिमिट एग्जिस्ट ना करे या फिर या फिर राइट हैंड लिमिट एग्जिस्ट ना करे, तो उसको हम बोलेंगे discontinuity of second kind. Mix discontinuity क्या बोलते हैं, अगर ऊपर जितनी भी डिसकॉन्टिन्यूटी आपने पढ़ी है उनका कॉम्बिनेशन, अगर मान लीजिए वो फर्स्ट काइंड के साथ में रिमूवेबल है, ठीक है, अगर इस तरीके से उनका कॉम्बिनेशन है किसी भी टाइप की, तो उसको हम बोलते हैं मिक्स्ड डिसकॉन्टिन्यूटी। नेक्स्ट है इनफाइनाइट डिसकॉन्टिन्यूटी। अगर आपकी लेफ्ट हैंड या फिर राइट हैंड दोनों में से एक भी लिमिट अगर इनफाइनाइटली लार्ज आ जाती है, यानी कि इन्फिनिटी आ जाती है, तो उस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, इनफाइनाइट डिसकॉन्टिन्यूटी। 1.2 एक्सरसाइज के भी फ-, सिर्फ फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन उसने कहा यूजिंग एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन के आपको प्रूव करने की वो फंक्शन इस पॉइंट पर कॉन्टिन्यूस होंगे। तो ये दो क्वेश्चंस मैं आपको बता देती हूँ, बाकी सारे क्वेश्चंस आपको उसी तरीके से करने हैं जैसे ट्वेल्थ क्लास में आप करते थे, left and right hand limit निकाल के उसको एफ ऑफ ए के इक्वल चेक करोगे है या नहीं, अगर है तो कॉन्टीन्यूस है, अदरवाइज डिसकॉन्टिन्यूस है। तो बाकी एक्सरसाइज आप खुद ट्राई करोगे। इसका सिर्फ फर्स्ट और सेकेंड क्वेश्चन मैं आपको बता देती हूँ। फर्स्ट और सेकेंड क्वेश्चन किस तरीके से होगा इसकी बजाय मैं आपको एग्जांपल से बता देती हूँ, सेम वैसे ही वहाँ पर करना आपको, ठीक है। आ, आ, बिल्कुल अभी जो मैंने लिमिट के क्वेश्चन कराए हैं बिल्कुल उसी तरीके से होंगे, बस एल की जगह यहाँ एफ ऑफ ए रखना है, उतना ही फ़र्क है, बाकी सेम उसी पैटर्न पर क्वेश्चन होंगे। जैसे show that root x continuous function आपको चेक करना for x greater than equal to zero के लिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए एफ ऑफ एक्स क्या है, root x, f of a क्या बनेगा, रूट ए। तो आप क्या कंसीडर करोगे, given epsilon greater than zero के लिए आप कंसीडर करोगे f of x minus f of a, तो वो रख दिया root x minus root a. अब बाय डेफिनेशन यहाँ आपको चाहिए था मोड एक्स माइनस ए, ठीक है ना। मोड एक्स माइनस ए लाने के लिए इसको क्या किया, रैशनलाइज किया, तो ऊपर तो आ गया मोड एक्स माइनस ए और नीचे क्या आ गया, root x plus root a. अब ये दो का सम है, ठीक है, तो root x plus root a दो का सम है, तो इसका मतलब रूट ए से तो क्या होगा, बड़ा होगा, ठीक है, और एक्स जीरो होगा तो उस केस में इक्वालिटी भी आ सकती है। अब इसका रेसिप्रोकल लेंगे तो उल्टा हो जाएगा, one by root x plus root a क्या आ जाएगा, less than equal to one by root a, ठीक है। अब क्या कहा मैंने, by definition epsilon greater than zero के लिए ये क्या आना चाहिए, लेस देन एप्सिलॉन। अब ये लेस देन एप्सिलॉन कब होगा, when ever ये लेस देन एप्सिलॉन होगा, इसको जब मैं लेस देन एप्सिलॉन रखूंगी तो रूट ए को उधर ले जाइए, तो मोड एक्स माइनस ए क्या आ गया, रूट ए एप्सिलॉन। यहाँ होता क्या था, डेल्टा, तो इसको आप क्या रख दोगे, डेल्टा। तो mod f of x minus f of a less than epsilon whenever mod x minus a less than delta.
डेफिनेशन को सेटिस्फाई कर गया तो इसका मतलब फ़ंक्शन क्या है? कॉन्टीन्यूस है एट ए ज़ीरो पर उसने अलग से दिखा दिया, बिल्कुल उसी तरीके से ज़ीरो के लिए दिखाना। एफ़ ऑफ़ ज़ीरो क्या आएगा? ज़ीरो ही तो खुद क्या आ गया? रूट एक्स रूट एक्स क्या आ गया? अब ये लेस देन एप्सिलॉन कब होगा? जब root x less than epsilon होगा, लेकिन आपको यहाँ चाहिए तो क्या है? मोड एक्स माइनस ज़ीरो तो एक्स लाने के लिए दोनों तरफ़ स्क्वेयरिंग कर दीजिए तो एक्स क्या आ गया? लेस देन एप्सिलॉन स्क्वेयर तो इस केस में डेल्टा किसके इक्वल आ गया? एप्सिलॉन स्क्वेयर के इक्वल आ गया। ठीक है? एक क्वेश्चन और देख लीजिए, x sine one by x इस फ़ंक्शन को कॉन्टीन्यूस दिखाना है, सिर्फ़ ज़ीरो पर इसकी कॉन्टीन्यूटी चेक करनी वैसे तो फॉर एवरी रियल एक्स का है, हर जगह तो हो ही जाएगा, सिर्फ़ ब्रेक किस पर है? ज़ीरो पर। तो हमें इसको, इसकी कॉन्टीन्यूटी किस पर डिस्कस करनी है? ज़ीरो पर। तो ज़ीरो पर अगर मैं बाय डेफिनेशन इसको चेक करूँगी तो क्या लूँगी? F of x minus f of zero mod इसकी वैल्यू रख दी x sine one by x minus zero product खोल दिया। पीछे ऐसा क्वेश्चन मैं आपको करा चुकी हूँ, बिल्कुल सेम मोड साइन थीटा क्या होता है? Less than equal to one तो ये less than equal to mod x आ गया। अब mod f of x minus f of zero less than epsilon होगा whenever mod x less than epsilon तो डेल्टा की वैल्यू यहाँ पर क्या आ जाएगी? एप्साइलन ही आ जाएगी। ठीक है? तो इस तरीके से अगर बाय डेफिनेशन कहे तो आपको ये क्वेश्चन इस तरीके से करने हैं। नहीं कहे तो आप जैसे ट्वेल्थ में करते थे वैसे ही कर सकते हैं। तो इस एक्सरसाइज के ये फ़र्स्ट और सेकंड क्वेश्चन ट्राई कर लेना। लिमिट में मैं करा चुकी हूँ, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर होंगे ये क्वेश्चन। ठीक है? इसमें sine square x minus sine square A बनेगा और उस पर फिर आप उसको फैक्टर इसका फॉर्मूला लगा लेना। ट्रिग्नोमेट्री में आप ये फॉर्मूला पढ़ चुके हो। ठीक है? इनमें sine C minus sine D का फॉर्मूला लगेगा क्योंकि ये बनेगा sine x minus sine A ये बनेगा cos x minus cos A तो इसमें cos C minus cos D का फॉर्मूला लगेगा। ये क्वेश्चन उसी तरीके से होगा जैसे अभी पीछे मैंने बताया है। इसमें ये भी इसी तरीके से होगा, इसमें मोड साइन थीटा को less than equal to one रख लेना तो सिर्फ़ एक्स स्क्वायर बचेगा। एक्स स्क्वायर को लेस देन एप्साइलन रखोगे, फिर वहाँ से एक्स की वैल्यू निकालोगे तो यहाँ पर डेल्टा रूट एप्साइलन बन जाएगा। ठीक है, हिंट मैंने दे दी है, ट्राई आप लोग खुद कर लेना। एक्सरसाइज 1.3 डिफरेंशिएबिलिटी की है, फ़ंक्शन को चेक करना कि वो कॉन्टिन्यूस और डेरिवेबल है या नहीं है, इस तरीके से। ये भी आपके ट्वेल्थ लेवल के क्वेश्चन है तो 1.3 एक्सरसाइज भी आप खुद से ट्राई।